हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Shaurya ACADEMY के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। हमारी जो करंट अफेयर की क्लासेस चल रही हैं, आज पूरे जनवरी महीने के करंट अफेयर्स को देखेंगे, जो आपकी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होंगे। क्लास की शुरुआत करते हैं। क्लास की शुरुआत एक मोटिवेशन कोट से करते हैं। सफर में मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है, सफर में मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है, अगर कोई रास्ता रोके तो जुर्रत और बढ़ती है, अगर बिकने पर आ जाओ तो घट जाता है दम अक्सर, न बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है। इसी मोटिवेशन कोट्स के साथ सफर में जितनी भी मुश्किलें आए उनको हिम्मत और जुर्रत के साथ आगे बढ़ते रहिए, आपको आपकी मंजिल मिलेगी। चलिए आज के प्रश्नों को देखते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया है? अभी हाल में ही भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है, वो कौन से व्यक्ति हैं, कौन से शख्सियत हैं? तो यहां पे ऑप्शन में देखें, एम वेंकैया नायडू, कर्पूरी ठाकुर, पद्मा सुब्रमण्यम और बिंदेश्वरी पाठक। तो कौन है ये? कर्पूरी ठाकुर हैं, बिहार से इनका संबंध है, जिन्हें हाल में ही भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। इनकी डिटेल देख लेते हैं। भारत रत्न देश का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, तत्कालिक राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। स्वतंत्र भारत के जो पहले गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन को मिला था, जो पहला पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ चौवन से अब तक 48 लोगों को यह पुरस्कार मिल चुका है। कर्पूरी ठाकुर उनचासवें ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें यह पुरस्कार दिया जा रहा है 2024 का। 2019 में तीन लोगों को यह पुरस्कार दिया गया था, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख। इस फैक्ट को भी याद रखिए, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को 2019 का इससे पहले दिया गया है। और एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें यह पुरस्कार दिया गया है, वो सचिन तेंदुलकर हैं। 2014 में इन्हें खेल रत्न से, भारत खेल रत्न से, भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो इस तथ्य को भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट है सारे तथ्य। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में 75वें गणतंत्र दिवस 2024 में गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि कौन थे? अभी जो पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस 2024 मनाया गया है, उसमें मुख्य अतिथि के रूप में कौन आए थे? तो ये कौन है? इमैनुअल मैक्रान। ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, जो 75वें गणतंत्र दिवस 2024 में गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि के रूप में भारत आए थे। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में प्रतिष्ठित freedom of the city of London सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? हाल ही में freedom of city of London सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन में देखें तो अनिकेत यादव, अजय बंगा, अजीत कुमार मिश्रा और राहुल शर्मा। तो किसे सम्मानित किया गया है? ये अजीत कुमार मिश्रा हैं, जिन्हें freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया है। इनकी डिटेल देख लेते हैं। ब्रिटेन में भारतीय मूल के वरिष्ठ वकील रहे हैं अजीत मिश्रा को कानूनी और सार्वजनिक क्षेत्रों में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चूंकि भारत से संबंधित है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो इस वर्ष का यहां पे ऑप्शन में देखें, sixty parachute field hospital, NABARD, red cross, Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan. तो किसे दिया गया है? ये सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल को दिया गया है। डिटेल देख लेते हैं इनकी। आपदा प्रबंधन में उत्कृष्ट योगदान के लिए वर्ष 2024 की संस्थागत श्रेणी में सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल, ये उत्तर प्रदेश में है, को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन 2024 के लिए चुना गया है। यह जो पुरस्कार हुआ है प्रतिवर्ष 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर दिया जाता है। इस फैक्ट को भी याद रखें, कब दिया जाता है? 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर। इस पुरस्कार में इक्यावन लाख की राशि किसी संस्था को दिया जाता है। यदि किसी संस्था को यह पुरस्कार दिया जाता है तो राशि क्या होती है? इक्यावन लाख। और यदि किसी व्यक्ति विशेष को दिया जाता है तो 5 लाख रुपए पुरस्कार के साथ एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण 2024 से कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है? पहला प्रश्न तो यही है कि दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन है? तो पद्म विभूषण 2024 है। उसमें कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है? तो इसमें 5, 17, 110, 128। तो कितने व्यक्तियों को? 5 व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है पद्म विभूषण से। डिटेल देख लेते हैं इसकी। इस वर्ष 2024 की सूची में 5 पद्म विभूषण, 17 पद्म भूषण और 110 पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और जो पद्म विभूषण से 5 व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है उनमें कौन-कौन है? श्रीमती विजया मालाबाली, ये कला क्षेत्र से हैं, तमिलनाडु से बिलोंग कर रही हैं। श्री कोनीदेला चिरंजीवी कला से हैं, फिल्म इंडस्ट्री से हैं। श्री एम वेंकैया नायडू पूर्व उपराष्ट्रपति रहे हैं, पब्लिक अफेयर्स से, सार्वजनिक कार्य के लिए। श्री बंदेश्वर पाठक सामाजिक कार्य के लिए और श्रीमती पद्मा सुब्रमण्यम को कला क्षेत्र के लिए। इन 5 लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा 17 पद्म विभूषण से भी पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। वो कौन-कौन सी शक्तियां हैं तो इनको भी देख लिए। सुश्री एम फातिमा बीबी मरणोपरांत, श्री होर्ससनी एन कामा, श्री मिथुन चक्रवर्ती, सीताराम जिंदल, यंग लियो, अश्विन बालाचंद्र मेहता, सत्यव्रत मुखर्जी, राम नायक, तेजस मधुसूदन, ओलानचेरी राजागोपाली, दत्तात्रेय अंबादास मयालू उर्फ राजदत्ता, तोंगनाथ तिनपोछे, प्यारेलाल शर्मा, चंदेश्वर प्रसाद ठाकुर, सुश्री उषा उत्थुप, श्री विजयकांत और श्री कुंदन व्यास है। इन सत्रह लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा दस लोगों को 110 लोगों को पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में आईसीसी द्वारा emerging cricket of the year 2023 से किस क्रिकेटर को चुना गया है? आईसीसी द्वारा emerging cricketer of the year 2023 से किसे चुना गया है? तो यहाँ पे ऑप्शन देख लें, विराट कोहली, बाबर आजम, रचिन रविंद्र और मैक मिलन। तो किसे चुना गया है? ये रचिन रविंद्र न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हैं, जिन्हें आईसीसी द्वारा emerging cricket of the year 2023 से सम्मानित किया गया है या चुना गया है। इसके अलावा कुछ अन्य आईसीसी अवार्ड्स हैं, उनको भी देख लेते हैं। ICC emerging men's cricket of the year 2023 Rachin Ravindra New Zealand से जिसकी बात कर रहे थे। ICC men's cricketer of the year जिसे सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी कहते हैं, पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया से हैं। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ICC men's one day cricketer of the year ये विराट कोहली को चुना गया है। ICC men's one day cricketer of the year ये भारत के हैं Virat Kohli. ICC men's test cricketer of the year Usman Khawaja, ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग कर रहे हैं। ICC men's 2020 cricketer of the year Surya Kumar Yadav. इन दोनों फैक्टों को देख लीजिएगा। ICC men's one day cricketer of the year Virat Kohli और ICC men's 2020 cricketer of the year Surya Kumar Yadav, चूंकि दोनों भारत से बिलोंग कर रहे हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। आईसीसी एम्पायर जो चुना गया है, umpire of the year Richard Illingworth को। ICC women's women's cricketer of the year ये नेट साइवर ब्रंट को इंग्लैंड की है। ICC women's ODI ODI cricketer of the year Chamari Athapaththu को। ICC emerging women's cricketer of the year Phoebe Litchfield को और women's 2020 cricketer of the year Hayley Matthews को चुना गया है। तो ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, इनको देख लीजिए। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस योजना के अंतर्गत एक करोड़ परिवारों को छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली उपलब्ध कराने की घोषणा की है? प्रधानमंत्री द्वारा एक करोड़ परिवारों के छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली उपलब्ध कराने की घोषणा की गई है। वो कौन सी योजना है? भारत सूर्य मिशन, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, प्रधानमंत्री हर घर बिजली और हर घर सोलर योजना। तो कौन सी योजना है? तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना है, जिसके द्वारा एक करोड़ परिवारों की छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली उपलब्ध कराई जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा किया है, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के अंतर्गत एक करोड़ परिवारों को छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली मिलेगी और इस योजना का जो लाभ होगा, गरीब और मध्यम परिवार को बिजली बिल को कम होगा, गरीब और मध्यम वर्ग के परिवारों का बिजली बिल कम होगा और साथ में भारत में ऊर्जा की निर्भरता, जो आत्मनिर्भरता है, वो भी बढ़ेगी। तो इस तरह से ये फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, भगवान रामलला के पांच वर्षीय स्वरूप में भव्य मंदिर के गर्भगृह में इक्यावन इंच ऊंची मूर्ति विराजमान है, ये किसके द्वारा तैयार की गई है? जो मूर्ति है इसकी लंबाई ऊंचाई कितनी है? इक्यावन इंच है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये मूर्ति के मूर्तिकार कौन है, किसने बनाया है इसको? तो यहां पे देख लेते हैं, राजेश भंडारी, अरुण योगीराज, अमित सोनीवाल और एम रामेश्वरन। तो कौन है ये? अरुण योगीराज हैं जो कर्नाटक से बिलोंग कर रहे हैं, इनके द्वारा ये मूर्ति तैयार की गई है। कर्नाटक के मशहूर मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा बनाई गई रामलला की मूर्ति अयोध्या के राम मंदिर में 22 जनवरी को स्थापित की गई थी। तो इस डेट को भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी पर किया जा रहा है? इंपॉर्टेंट है, पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी पर किया जा रहा है? तो ये सरयू नदी पर। किस नदी पर? सरयू नदी पर किया जा रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में किसे आसाम के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया है? चूंकि असम का सर्वोच्च सम्मान है असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? जुबिन गर्ग, रंजन गोगोई, हिमा दास, अभिजीत बोरा। तो किसे सम्मानित किया गया है? ये भारत के पूर्व मुख्य, मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, सीजेआई रहे हैं रंजन गोगोई, जिन्हें असम का सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया है। इनकी डिटेल देख लेते हैं। भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रहे हैं और अभी वर्तमान में राज्यसभा सांसद है रंजन गोगोई, जिन्हें असम के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव दिए जाने की घोषणा किया है। और ये किसने किया है? तो असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने घोषणा किया है। इसके अलावा आसाम का जो असम सौरभ पुरस्कार है ये चार हस्तियों को दिया गया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिनमें गाजियाबाद के डॉक्टर किशन चंद नौरीहाल कला और संस्कृत के लिए, एल्विस अली हजारिका तैराकी के लिए और हिमा दास एथलेटिक्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, हिमा दास एथलेटिक्स के लिए और तीवा नृत्य के लिए नारी, नादीराम देवरी को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो दोनों पुरस्कारों को याद रखिए, असम वैभव और असम सौरभ पुरस्कार। हाल ही में आयोजित होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है? तो कौन सा राज्य कर रहा है? ये तमिलनाडु राज्य कर रहा है। इसकी डिटेल देख लेते हैं। ये छठा संस्करण है और 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक ये चल रहा है तमिलनाडु में। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 तमिलनाडु के चार शहरों में चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई और चित्री में आयोजित किए जा रहे हैं। इसमें 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर 5500 से अधिक एथलेटिक्स भाग ले हैं, जिसमें 26 विभिन्न खेलों के 933 पदक, जिसमें 278 स्वर्ण पदक, 278 रजत और 377 कांस्य पदकों के लिए प्रतियोगिता संपन्न की जा रही है। तो इंपॉर्टेंट है खेलो इंडिया यूथ गेम्स, छठवां संस्करण है, कहां पे? तमिलनाडु में आयोजित हो रहा है।
महतारी वंदना योजना हाल में ही किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? मध्य प्रदेश की तर्ज में मुख्यमंत्री बहना योजना के तर्ज में महतारी वंदना योजना, लाडली बहना योजना जो मध्य प्रदेश में चल रही है, उसी के तर्ज में महतारी वंदना योजना ये छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू की गई है। कौन से राज्य में? छत्तीसगढ़ राज्य में। इसकी डिटेल देख लेते हैं। ये महतारी वंदना योजना छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू हुई है और इस योजना का जो लाभ है, हर महीने महिलाओं को एक हजार रुपए यानी कि वर्ष में बारह हजार रुपए की वार्षिक वित्तीय सहायता इन्हें प्रदान की जाएगी। इस तरह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में फीफा ने किसे सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड से सम्मानित किया है? फीफा ने किसे सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड से सम्मानित किया है? तो यहाँ पे देख लेते हैं, फोटो से ही पता चल रहा है कौन है। ये लियोनेल मेसी हैं, जिन्हें फीफा ने सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी से सम्मान किया है, सम्मानित किया है। इसके अलावा एक फैक्ट और याद रखिए, महिला वर्ग में स्पेन और बार्सिलोना की स्ट्राइकर एटाना बोनमती को सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है। तो पुरुष वर्ग में किसे मिला है? लियोनेल मेसी को, और महिला वर्ग में एटाना बोनमती को। तो दोनों तथ्यों को याद रखिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में किस ग्रुप ने अगले पाँच वर्षों के लिए आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल की है? तो वो कौन सा ग्रुप है जिसने आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप अगले पाँच वर्षों के लिए हासिल की है? Reliance, Tata, Dream Eleven, Aditya Birla group. तो ये कौन सा है? टाटा ग्रुप है जिसने आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप अगले पाँच वर्षों के लिए हासिल की है। ये 2024 से लेकर 2028 तक। और इस टाइटल स्पॉन्सरशिप को हासिल करने के लिए टाटा ने 500 करोड़ रुपए प्रति साल यानी कुल 2500 करोड़ रुपए की बोली लगाई है। तो ये तथ्य को भी याद रखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 206 फीट ऊँची स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस प्रतिमा का उद्घाटन किया है? इंपॉर्टेंट है स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस किस राज्य में? तो ये आंध्र प्रदेश राज्य में ये स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस मूर्ति है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। इनकी डिटेल देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की दुनिया की सबसे ऊँची मूर्ति का अनावरण किया गया है और इस मूर्ति का जो नाम किया गया है स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस। क्या नाम दिया गया है? Statue of social justice. इसके अलावा जो प्रमुख व्यक्तित्व और उनकी पहचान से संबंधित हैं तो उनको भी देख लेते हैं। स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस जिसकी बात कर रहे थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, आंध्र प्रदेश में 206 फीट ऊँची मूर्ति है। स्टैचू ऑफ वननेस ये आदि शंकराचार्य की मूर्ति है। आदि शंकराचार्य की मूर्ति को स्टैचू ऑफ वननेस का नाम दिया गया है। मध्य प्रदेश में 108 फीट ऊंचाई है इसकी। स्टैचू ऑफ यूनिटी ये सरदार पटेल सबको पता है, गुजरात के भड़ोच में एक सौ बयासी मीटर की ऊंचाई है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी संत रामानुजाचार्य, ये मूर्ति तेलंगाना में स्थापित है, छियासठ मीटर ऊँची है। Statue of peace Acharya Shri Vijay Vallabh Surishwar, राजस्थान में ये मूर्ति है, 27 फीट ऊंची है। Statue of prosperity Nada Prabhu Kempegowda Karnataka में है और स्टैचू ऑफ बिलीफ भगवान शिव राजस्थान 112 मीटर ऊंची है। तो इन सारे तत्वों को याद रखिए, कोई ना कोई तत्व परीक्षा में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में भारत के कौन सा राज्य जातिगत जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य बना है? यहाँ पे जातिगत जनगणना पूछा गया है, शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? यहाँ पे उसके पहले पहले राज्य की बात करें तो बिहार पहला राज्य है जो जातिगत जनगणना अभी हाल में कराई थी। उसके बाद दूसरा राज्य बना है, वो कौन सा है? ये आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश दूसरा राज्य है जो जातिगत जनगणना शुरू करने वाला बना है। डिटेल देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश राज्य जातिगत जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य बना है और पहला राज्य कौन सा है? तो बिहार है। हाल ही में किस राज्य में पक्के पागा हार्नबिल महोत्सव शुरू किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पक्के पागा हार्नबिल महोत्सव अभी हाल में ही मनाया गया है, तो वो कौन सा राज्य ने मनाया है? तो ये अरुणाचल प्रदेश। ये उसकी फोटोग्राफ्स हैं, डिटेल देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश राज्य का जो राज्य उत्सव है पक्के पागा हार्नबिल फेस्टिवल का आयोजन 18 से 20 जनवरी 2024 को पक्के केसांग जिले के सेई जोसा में मनाया गया है और ये नौवां संस्करण है। जो 2024 में मनाया जा गया है वो कौन सा संस्करण है? ये ये नौवां संस्करण है और इसका जो उद्देश्य है पक्के टाइगर रिजर्व में हार्नबिल के संरक्षण और न्यासी आदिवासी समूह द्वारा निभाई गई भूमिका को पहचानना, उसे याद रखना। तो इस तथ्य को भी याद रखिए। हार्नबिल एक पक्षी है। हाल ही में कौन सा देश इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की मेजबानी करेगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये कौन सा देश है? ये तो हमारा भारत देश है जो इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 के लिए मेजबानी करेगा। देख लेते हैं इसकी डिटेल। भारत 28 वर्ष बाद इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की मेजबानी कर रहा है इस वर्ष, और ये प्रतियोगिता कब आयोजित होनी है? तो 18 फरवरी से लेकर 9 मार्च 2024 तक नई दिल्ली में आयोजित होनी है। तो इस तथ्य को भी याद रखिए। आयोजन स्थल इसके कौन से हैं? तो जी साइ जी ट्वेंटी साइट्स हैं, Bharat Mandapam New Delhi, Jio World Convention Centre Mumbai में इसका आयोजन होना है। इससे पहले इस प्रतियोगिता की जो मेजबानी थी वो उन्नीस सौ छियानवे में भारत बेंगलुरु में किया था। उसके 28 वर्ष बाद 2024 में 18 फरवरी से 9 मार्च तक इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की मेजबानी कर रहा है भारत। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिए। हाल ही में भारत सरकार ने किस देश के साथ अपने बॉर्डर पर फेंसिंग करने की घोषणा की है? अभी हाल में ही भारत सरकार गृह मंत्री ने ये घोषणा किया है कि किस देश के साथ बॉर्डर पर फेंसिंग की जाएगी, तो वो कौन सा देश है? ये म्यांमार है। म्यांमार के साथ भारत बॉर्डर पर फेंसिंग करने की घोषणा किया है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
हाल ही में भारत सरकार द्वारा कितने बच्चों को उनके असाधारण उपलब्धियों के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 प्रदान किए गए हैं? इंपॉर्टेंट है, कितने व्यक्ति, कितने बच्चों के लिए? तो ये 19 बच्चों के को प्रदान किए गए हैं। इनकी डिटेल देख लेते हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 जो है पूरे देश में असाधारण उपलब्धि के लिए 19 बच्चों का चयन किया गया है। इसमें जो बच्चों का चयन किया जाता है उनका आयु वर्ग 5 से 18 वर्ष के बच्चे होते हैं और इस वर्ष जो चयन किया गया है उसमें 9 लड़के और 10 लड़कियां हैं। जो श्रेणी है बहादुरी, कला और संस्कृति, पर्यावरण, नवाचार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सामाजिक सेवा और खेल आदि क्षेत्रों के लिए इन्हें प्रदान किया जाता है। इसके डिटेल देख लेते हैं। जो पुरस्कार विजेता है इसमें जो 19 लोगों को इसमें एक वीरता के लिए दिया गया है, इंपॉर्टेंट है, आदित्य विजय ब्रह्मणे को मरणोपरांत वीरता के लिए दिया गया है। इसके अलावा 7 कला और संस्कृति के लिए, एक नवाचार के लिए, एक विज्ञान प्रौद्योगिकी के लिए, 4 सामाजिक सेवा के लिए और 5 खेलों के लिए दिए गए हैं। तो इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए। आदित्य ब्रह्मणे को मरणोपरांत दिया गया है तो ये इंपॉर्टेंट है वीरता के लिए। हाल ही में नवनिर्मित अयोध्या राम मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? सभी को पता है कि रामलला मूर्ति का अयोध्या में स्थापना हुई है, तो उसके वास्तुकार कौन है? मंदिर निर्माण के वास्तुकार कौन है? तो ये चांद चंद्रकांत सोमपुरा हैं, जिन्होंने इसका डिजाइन स्ट्रक्चर किया था। डिटेल देख लेते हैं इसकी। अयोध्या राम मंदिर के जो मुख्य वास्तुकार हैं कौन है? चंद्रकांत सोमपुरा हैं। चंद्रकांत सोमपुरा भारत के कई अन्य मंदिरों के भी वास्तुकार रहे हैं। गुजरात का सोमनाथ मंदिर, मुंबई का स्वामीनारायण मंदिर, गुजरात का अक्षरधाम मंदिर परिसर, कोलकाता का बिरला मंदिर इत्यादि का भी इन्होंने स्ट्रक्चर किया था। अयोध्या के जो राम मंदिर का निर्माण भारतीय नागर शैली में हुआ है, तो ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि अयोध्या का जो राम मंदिर का निर्माण हुआ है वो कौन सी शैली से बिलोंग कर रहा है? तो भारतीय नागर शैली से। इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार लगा लीजिए। कौन सी शैली से? भारत भारतीय नागर शैली में इसका निर्माण हुआ है। नेक्स्ट देख लेते हैं, किसे हाल में ही सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? डायरेक्टर जनरल ऑफ सशस्त्र सीमा बल किसे नियुक्त किया गया है? तो ये कौन है? दलवीर चौधरी हैं, दलजीत सिंह चौधरी, जिन्हें हाल में ही सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। डिटेल देख लेते हैं। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं दलजीत सिंह चौधरी, जिन्हें सशस्त्र सीमा बल एसएसबी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ये एसएसबी जो होता है ये केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल होता है, जो नेपाल और भूटान के साथ भारत की सीमाओं की रक्षा करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कुछ अन्य नियुक्तियों की भी बात कर लेते हैं जो अभी हाल में हुई हैं। सीआरपीएफ के महानिदेशक अनीश दयाल सिंह हैं, सीआई सीआईएसएफ के महानिदेशक राहुल रसगोत्रा हैं और आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? नीना सिंह है। तो इन तथ्यों को भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट है।
किस देश का मून मिशन स्नाइपर चाँद की सतह पर सफल लैंडिंग करने वाला पांचवां देश बन गया है? तो ये जापान है जो मून मिशन स्नाइपर चाँद की सतह पर सफल लैंडिंग करने वाला पांचवां देश बन गया है। डिटेल देख लेते हैं। हाल में ही रूस, चीन, अमेरिका और भारत के बाद जापान कौन सा पांचवां चाँद पर मून मिशन सफल लैंडिंग कराने वाला दुनिया का पांचवां देश बन गया है। जापान का मून मिशन स्नाइपर की जापानी स्पेस एजेंसी जाक्सा के प्रेसिडेंट हिरोशी यामाकावा ने मिशन की सफल लैंडिंग की पुष्टि की है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा देश के किस सबसे लंबे समुद्री पुल का उद्घाटन किया गया है? इंपॉर्टेंट है, ये देश का सबसे लंबा समुद्री पुल है। तो इसका क्या नाम दिया गया है? अटल सेतु। क्या नाम दिया गया है? अटल सेतु। इनकी डिटेल देख लेते हैं। इसका फुल नाम जो है अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्हावा शेवा अटल सेतु का उद्घाटन मुंबई में किया गया है। इसकी जो लागत है 17,840 करोड़ रुपए है और इसकी लंबाई 21.8 किलोमीटर लंबा पुल है, जिसमें 16.5 किलोमीटर ये समुद्र के अंदर है और 5.5 किलोमीटर का हिस्सा जमीन के ऊपर है। ये मुंबई के सेवरी और रायगढ़ जिले के न्हावा शेवा क्षेत्र को जोड़ता है। शॉर्ट में इसे क्या कहते हैं? अटल सेतु। इंपॉर्टेंट है, ये पहला समुद्री पुल है, पहला सबसे बड़ा समुद्री पुल है। देख लेते हैं, हाल ही में भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब किस टाइगर रिजर्व को मिला है? भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब किस टाइगर रिजर्व को मिला है? तो यहाँ पे ऑप्शन में देखें, tiger Kisli tiger Kanha Kisli tiger reserve, Pench tiger reserve, Manas tiger reserve और कमलांग टाइगर रिजर्व। तो किसे मिला है? ये पेंच टाइगर रिजर्व को मिला है। ये देश का पहला और एशिया का पांचवां डार्क स्काई पार्क है, जिसे किसे मिला है? पेंच टाइगर रिजर्व को। और इसमें महाराष्ट्र के पेंच टाइगर रिजर्व में तारों भरी रातों में भी आकाशीय नजारे देखे जा सकते हैं, इसलिए पर्यटकों के लिए ये अट्रैक्ट करेगा। हाल ही में डीआरडीओ ने Akash new generation Akash new generation missile का सफल परीक्षण कहां से किया है? ये आकाश न्यू जनरेशन मिसाइल है जिसका सफल परीक्षण कहां से किया गया है? तो ये चांदीपुर उड़ीसा से। कहां से? चांदीपुर उड़ीसा से। डिटेल देख लेते हैं इसकी। डीआरडीओ ने 12 जनवरी 2024 को आकाश न्यू जनरेशन मिसाइल का सफल परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर से किया है, तो महत्वपूर्ण है। विश्व हिंदी दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? चूंकि हिंदी की लोकप्रियता पूरे विश्व में बढ़ रही है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। विश्व हिंदी दिवस प्रतिवर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। डिटेल देख लेते हैं। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। इसका जो उद्देश्य है, विश्व स्तर पर हिंदी भाषा के उपयोग को बढ़ावा देना, देने के साथ, लक्ष्य के साथ यह दिन प्रतिवर्ष मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 जनवरी 2024 को। कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय दिवस हैं। विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को, विश्व हास्य दिवस 9 जनवरी को, विश्व हिंदी दिवस जिसकी बात कर रहे हैं 10 जनवरी को, और अंतरराष्ट्रीय उत्पाद दिवस ये 25 जनवरी को मनाया जाता है। अंतरराष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया जाता है? तो जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है। तो इन तत्वों को भी याद रखिए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 पुरस्कारों के पुरस्कारों में सबसे स्वच्छ पुरस्कार, स्वच्छ शहर कौन से रहे हैं? तो जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में जो सबसे स्वच्छ शहर चुने गए हैं वो सूरत और इंदौर रहे हैं। सातवीं बार इंदौर को लगातार चुना गया है। इस वर्ष संयुक्त रूप से सूरत और इंदौर को चुना गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 में दो शहरों को, सूरत और इंदौर को संयुक्त रूप से देश का सर्वोच्च स्वच्छ शहर घोषित किया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने श्री रामलला दर्शन योजना शुरू की है? श्री रामलला दर्शन योजना अयोध्या में श्री रामलला के दर्शन के लिए शुरू की गई है। ये कौन से राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तेलंगाना, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। तो कौन से राज्य सरकार द्वारा? छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत ही हुई है। ये 22 जनवरी 2024 से शुरुआत हुई है और इसमें जो पात्रता है वो 18 से 75 वर्ष के आयु वर्ग के छत्तीसगढ़ के निवासी होंगे। हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारतीय पासपोर्ट कौन से स्थान पर रहा है? तो ये कौन से स्थान पर रहा? अस्सीवें में स्थान पर रहा है। प्रतिवर्ष सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट है, प्रतिवर्ष सेना दिवस आर्मी डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये 15 जनवरी को, 15 जनवरी को प्रतिवर्ष सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। सैनिकों के सम्मान और उनके बलिदान को याद रखने के लिए प्रतिवर्ष 15 जनवरी को सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। जनरल करियप्पा ने 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ के रूप में फ्रांसीसी कमांडर से पदभार संभाला था और उसी को याद रखने के लिए आर्मी डे के रूप में हम मनाते हैं 15 जनवरी को। 15 जनवरी 2024 को छिहत्तरवां सेना दिवस लखनऊ उत्तर प्रदेश में मनाया जा रहा है। हाल ही में उत्तरकाशी के किस देवकंत पर्वतरोही को मरणोपरांत Tenzing Norgay national adventure award से नवाजा गया है? इंपॉर्टेंट है, इनको मरणोपरांत दिया गया है Tenzing Norgay national adventure award. किसे सम्मानित किया गया है? तो सविता कंसवाल है, उत्तराखंड से बिलोंग कर रही हैं, जिन्हें Tenzing Norgay national adventure award से सम्मानित किया गया है। ये पुरस्कार उनके पिताजी ने लिया है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये पहली महिला है जो 16 दिनों के अंदर माउंट एवरेस्ट और माउंट मकालू पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या नाम है? सविता कंसवाल, जिन्हें Tenzing Norgay national adventure award से पुरस्कृत किया गया है।
हाल ही में भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य कहां बनाया जा रहा है? तो पहला, भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य बनाया जा रहा है, वो कहां पे बनाया जा रहा है? मुजफ्फरनगर में। ये केंद्र वित्त पोषित है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। केंद्र वित्त पोषित अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में जनवरी 2024 के अंत तक बन जाने की संभावना है। इसके अलावा यह भी याद रखिए कि जो पहला गौ अभ्यारण्य है ये मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले के ग्राम सालरिया में सुसनेर तहसील में 24 दिसंबर 2012 को खुला था। तो पहला गौ अभ्यारण्य कौन सा है, कहां पे? मध्य प्रदेश में बना था। और केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य ये कहां पे? उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में। हाल ही में आयोजित एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट्स में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो वो कौन से हैं? वो योगेश सिंह हैं। कौन है? योगेश सिंह, जिन्होंने एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट्स में गोल्ड मेडल जीता है। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको याद रखिए। हाल ही में सिक्योर आर्मी मोबाइल इकोसिस्टम संभव किसने लॉन्च किया है? आर्मी का एक मोबाइल इकोसिस्टम है जिसका क्या नाम दिया गया है? संभव। वो किसने लॉन्च किया है? Indian army, Indian air force, Indian navy और इंडियन कोस्ट गार्ड। तो किसने? ये इंडियन आर्मी के द्वारा लॉन्च किया गया है। डिटेल देख लेते हैं। स्वतः एक स्वदेशी सुरक्षित end to end mobile ecosystem है। ये भारतीय सेना का सुरक्षित 5G आधारित मोबाइल प्लेटफॉर्म है और इसकी जो भूमिका रहेगी सेना के सामने आने वाली सूचना सुरक्षा चुनौतियों का समाधान करने के लिए महत्वपूर्ण समाधान के रूप में कार्य करेगा। हाल ही में केंद्र सरकार ने अयोध्या में नवनिर्मित हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम रखा है। केंद्र सरकार ने अयोध्या में नवनिर्मित जो हवाई अड्डा है उसका अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रूप में क्या नाम रखा है? यहां पे ऑप्शन में देख लें, Vedavyas international airport, Indian airport, Maharshi Valmiki international airport Ayodhya Dham, Shri Prabhu Ram international airport. तो क्या नाम नाम रखा गया है? महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट अयोध्या धाम नाम रखा गया है, तो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, मलेशिया ओपन सुपर हंड्रेड में पुरुष युगल फाइनल में भारतीय खिलाड़ी कौन थे? इंपॉर्टेंट है, ये कौन सी जोड़ी रही है? तो सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और श्रीकांत किदाम्बी, चिराग शेट्टी और लक्ष्य सेन, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी और श्रीकांत किदाम्बी और लक्ष्य सेन। तो ये सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी रही है जो मलेशिया ओपन सुपर 1000 में पुरुष युगल फाइनल में भारतीय खिलाड़ी रहे हैं। इंपॉर्टेंट है, तो ये भी इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है इसमें और ये पहली जोड़ी रही है। हाल ही में इन्हें खेल पुरस्कार 2023 में इसी युगल जोड़ी को सर्वोच्च खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी 2023 से नवाजा गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसी जोड़ी को दिया गया है, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को।
हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा स्नातक या फिर डिप्लोमा धारी बेरोजगार युवाओं के लिए युवा निधि योजना शुरू की है? कौन सी योजना? युवा निधि योजना। तो वो कौन सी सरकार है? ये कर्नाटक राज्य सरकार है, जिसने स्नातक या फिर डिप्लोमाधारी बेरोजगार युवकों के लिए ये युवा निधि योजना शुरू की है। डिटेल देख लेते हैं। इसके तहत प्रति माह तीन हजार रुपए जो है डिग्री धारकों को और डिप्लोमा धारकों को पंद्रह सौ रुपए प्रति माह वित्तीय सहायता के रूप में इन्हें प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में भारत सरकार द्वारा किसे देश में भारत पार्क बनाया जाएगा? भारत सरकार द्वारा किस देश में भारत पार्क बनाया जाएगा? तो ये कौन से देश में भारत पार्क बनाया जा रहा है? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में। कौन से देश में? संयुक्त राज्य अमेरिका में बनाया जा रहा है। केंद्रीय वाणिज्य और कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने इसकी घोषणा की थी। संयुक्त राज्य अमेरिका में भारतीय सामानों के लिए एक शोरूम और गोदाम स्थापित करने के उद्देश्य से भारत पार्क स्थापित किया जा रहा है। हाल ही में कौन सा देश यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें छियालीसवें सेशन की अध्यक्षता और मेजबानी कर रहा है? तो कौन सा देश कर रहा है? ये भारत कर रहा है। ये हमारा देश भारत देश के यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सेशन की अध्यक्षता कर रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं। हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का नौवां संस्करण कहां आयोजित किया जा रहा है? तो कहां आयोजित किया जा रहा है? ये भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का नौवां संस्करण, 2024 का नौवां संस्करण है। ये हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया जा रहा है और ये कब से कब तक? 17 से 20 जनवरी तक आयोजित किया गया है। कौन सा संस्करण है? नौवां संस्करण है। हाल ही में किस देश के चांगी एयरपोर्ट को विश्व के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का खिताब मिला है? चांगी एयरपोर्ट किस देश का है? ये सिंगापुर का है, जिसे विश्व के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का खिताब मिला है। ये 10 टॉप एयरपोर्ट जो चुने गए हैं उनका, उनकी लिस्ट है। सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट नंबर पहले नंबर पर रहा है, हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दूसरे नंबर पर रहा है। इसमें भारत का कोई भी एयरपोर्ट अपना स्थान नहीं बना पाया है टॉप टेन में। शीर्ष उभरती अर्थव्यवस्था वाले ब्रिक्स समूह ने हाल ही में नए पूर्ण सदस्य शामिल हो जाने के बाद कितने सदस्य देशों का संगठन बन गया है? सभी को पता है ब्रिक्स ब्रिक के रूप में ये 2006 में प्रभाव में आया था। किसके रूप में? ब्रिक के रूप में। उसके बाद 2010 में साउथ अफ्रीका के शामिल होने के बाद ब्रिक्स बना और अभी इसका फिर से पुनर्गठन हुआ है और पाँच नए सदस्यों के साथ मिलकर अभी कितने सदस्य देशों का संगठन बन गया है? तो ये 10 सदस्य देशों का, कितने सदस्य देशों का? 10 सदस्य देशों का संगठन बन गया है। इसकी डिटेल देख लेते हैं। ब्रिक्स समूह ने हाल में ही नए पूर्व सदस्य देशों के शामिल हो जाने के बाद 10 सदस्य देशों का संगठन बन गया है। इसमें जो पाँच नए सदस्य आए हैं वो कौन-कौन से हैं? मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात नए पूर्ण सदस्य के रूप में ब्रिक्स में <clears throat> शामिल हुए हैं।
इसकी ब्रिक जो आया था इफेक्ट में 2006 में आया था, जिसमें मूल रूप से ब्राजील, रूस, भारत और चीन थे ब्रिक के रूप में। दो सितंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने के बाद ये क्या हो गया, ब्रिक्स हो गया। अभी वर्तमान में कितनी संख्या है इसकी, 10 है। हाल ही में भारत के कौन सी झील से वार्षिक पक्षी गणना शुरू हुई है? तो ये कौन सी झील है? ये चिल्का झील है, जहां से वार्षिक पक्षी गणना शुरू हुई है। ये उड़ीसा में है चिल्का झील, जहां पे वार्षिक पक्षी गणना शुरू हुई है। गणना करने वाली जो संस्थाएं हैं, Bombay natural history society, world wild life fund, world wild life trust of India, ये संस्थाएं रही हैं। चिल्का झील का एक फैक्ट और याद रखिए, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की भी झील है। एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो ये चिल्का झील है। विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये 3 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सॉरी, 4 जनवरी को मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस। नेक्स्ट देख लेते हैं, विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? 5 जनवरी, 2 जनवरी, 3 जनवरी, 4 जनवरी। तो ये कब मनाया जाता है? ये 4 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष 4 जनवरी को मनाया जाता है। इसका जो विषय 2024 का रहा है, समावेश और विविधता के माध्यम से सशक्तिकरण। कुछ अन्य तत्वों को भी देख लेते हैं। विश्व हास्य दिवस 9 जनवरी को, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को, अंतर्राष्ट्रीय उत्पाद दिवस 25 जनवरी को, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस ये जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है। तो इस तथ्य को भी याद रखिए। हाल ही में किस राज्य के हट्टी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है? ये हट्टी समुदाय है, किस राज्य से संबंधित है जिसे अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला है? तो वो कौन सा राज्य है? ये हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की एक हट्टी समुदाय है जिसे अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है। हाल ही में वैश्विक परिवार दिवस कब मनाया जाता है? वैश्विक परिवार दिवस, ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है? तो ये 1 जनवरी को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस मनाया जाता है और इसका जो उद्देश्य है, दुनिया भर के सभी देशों और धर्म के लोगों को शांति की स्थापना करते हुए युद्ध और हिंसा से बचने के लिए प्रेरित करना। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण और भी दिवस रहे हैं जनवरी महीने के, उनको भी देख लेते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी, राष्ट्रीय युवा दिवस बारह, बारह जनवरी को, थल सेना दिवस 15 जनवरी, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी और राष्ट्रीय शहीद दिवस 30 जनवरी को आज मनाया जा रहा है। हाल ही में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक इस्पात उत्पादक देश कौन सा बना है? तो ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक इस्पात उत्पादक देश कौन सा बना है? तो ये भारत बना है।
इसरो अपना पहला polarimetry mission X-ray polarimetry satellite को किस दिन दिनांक से लॉन्च किया है? तो इसरो का 2024 का पहला मिशन है, वो किस दिन? 1 जनवरी 2024 को लॉन्च किया है। पोलारीमेट्री मिशन है, इसकी डिटेल देख लेते हैं। इसरो का पहला पोलारीमेट्री मिशन 1 जनवरी 2024 को सुबह नौ बजकर दस मिनट में लॉन्च किया था और इस मिशन की लॉन्चिंग के साथ ही भारत दुनिया का दूसरा ऐसा देश बन गया है जिसने ब्लैक होल और न्यूट्रॉन स्टार्स की स्टडी के लिए स्पेशलाइज्ड एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरी को स्पेस में भेजा है। तो इस तथ्य को भी याद रखिए, ये दूसरा देश बन चुका है भारत। हाल ही में कौन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F की पहली महिला प्रमुख बनी है? चूंकि पहली महिला प्रमुख है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बहुत सारा। वो कौन सी महिला प्रमुख है? श्रेया सिंघल, नीना सिंह, शिवांगी कपाड़िया, अनीता जायसवाल। तो ये कौन है? नीना सिंह है, जिन्हें केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F की पहली महिला प्रमुख के रूप में चुना गया है, बनाया गया है। हाल ही में भविष्य का प्रवेश द्वार विषय पर आधारित वी जी जी एस का दसवां संस्करण 10 से 12 जनवरी 2024 को कहां पर आयोजित किया गया है? तो ये कहां पर? ये गांधीनगर में आयोजित किया गया है। हाल ही में झारखंड राज्य सरकार ने आदिवासियों और दलितों के लिए वृद्धावस्था पेंशन की जो अर्हता आयु घटाकर कितने वर्ष कर दिया है? पहले ये अर्हता आयु जो थी वो 60 वर्ष थी, अभी जो वृद्धावस्था पेंशन की अर्हता आयु घटाकर ये झारखंड सरकार ने ये 50 वर्ष कर दिया। तो अभी वर्तमान में कितना हो गया? 50 वर्ष हो गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। टीम इंडिया के superstar Virat Kohli publicity male athlete of the year का पुरस्कार फाइनल में किस दिग्गज फुटबॉलर को मात देकर जीता है? इंपॉर्टेंट है। सुपरस्टार भारत के विराट कोहली जिन्हें publicity male athlete of the year का पुरस्कार मिला है और ये किस दिग्गज को मात देकर जीता है? तो ये लियोनेल मेसी को अर्जेंटीना की तरफ से खेलते हैं, जिन्हें मात देकर publicity male athlete of the year का पुरस्कार जीता है। हाल ही में वित्त आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वित्त आयोग का नया अध्यक्ष अभी चुना गया है, वो कौन है? आलोक कुमार, अजीत डोभाल, अरविंद पनगड़िया, राजीव गौबा, राजीव गौबा। तो ये कौन है? अरविंद पनगड़िया, डॉक्टर अरविंद पनगड़िया हैं, जिन्हें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। सोलहवें अध्यक्ष हैं। कंप्लीट डिटेल देख लेते हैं। डॉक्टर अरविंद पनगड़िया नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष रह चुके हैं। इसके अलावा वित्त आयोग के अन्य तथ्यों को भी देख लेते हैं। वित्त आयोग का जो संविधान में गठन का प्रावधान है अनुच्छेद 280 में मिलता है। गठन कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किसमें है? दो आई में है। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी रहे हैं, पंद्रह में एन के सिंह रहे हैं और सोलह में जो अभी वर्तमान है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया हैं। तो इस तथ्य को भी याद रखिए।
हाल ही में देश का पहला कन्या सैनिक स्कूल उत्तर प्रदेश के किस शहर में खोला गया है? देश का पहला कन्या सैनिक स्कूल है वो उत्तर प्रदेश के किस शहर में खोला गया है? प्रयागराज, लखनऊ, वृंदावन, अयोध्या। तो कहां पे खोला गया है? ये वृंदावन में खोला गया है। डिटेल देख लेते हैं इसकी। मथुरा के वृंदावन में देश का पहला कन्या सैनिक स्कूल खोला गया है। इसमें सैन्य बालिका स्कूल से बालिकाओं को सीबीएसई पाठ्यक्रम के साथ आर्मी की ट्रेनिंग भी दिलाई जाएगी। लोकार्पण इसका 1 जनवरी 2024 को साध्वी रित रित रितंभरा के जीवन के 60 साल पूरे होने पर षष्ठी पूर्ति महोत्सव में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा किया गया है। तो कब किया गया है? 1 जनवरी 2024 को। हाल ही में नौ वर्ष 2024 के पहले दिन किस राज्य में सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? नौ वर्ष 2024 में एक किस राज्य ने सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो वो कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो कौन सा राज्य है? वो गुजरात है। इसकी डिटेल देख लेते हैं। हाल में ही नौ वर्ष 2024 के पहले दिन गुजरात में 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। 1 जनवरी 2024 को सुबह 108 स्थानों पर इक्यावन विभिन्न श्रेणियों में 4000 से अधिक प्रतिभागियों ने प्रतिष्ठित सूर्य नमस्कार योग अनुक्रम का प्रदर्शन किया और ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है। हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहां पे देखें professor R D Chaudhary, professor B R Kamboj, doctor S Rangarajan, Gurcharan Singh Kalkat. तो प्रोफेसर बी आर कंबोज हैं जिन्हें हाल में ही डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विद्यालय में हिसार में कुलपति हैं प्रोफेसर बी आर कंबोज, इन्हें प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इनका जो क्षेत्र रहा है विज्ञान के क्षेत्र में शैक्षणिक अनुसंधान, प्रौद्योगिकी विकास और विस्तार के क्षेत्रों में बेहतरीन प्रदर्शन करने पर विजेता का चयन किया जाता है। किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये कृषि क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रतिवर्ष किस दिन अंतरराष्ट्रीय मन शरीर कल्याण दिवस, international mind body wellness day किस दिन मनाया जाता है? एक जनवरी, दो जनवरी, तीन जनवरी, चार जनवरी। तो ये किस दिन मनाया जाता है? ये तीन जनवरी को मनाया जाता है। डिटेल इसकी देख लेते हैं। प्रतिवर्ष तीन जनवरी को अंतरराष्ट्रीय मन शरीर कल्याण दिवस मनाया जाता है। उद्देश्य इसका है कैसे एक स्वस्थ दिमाग और भावनाएं एक स्वस्थ शरीर का निर्माण करती हैं। इस वर्ष की जो थीम रही है समग्र कल्याण, मन, शरीर और आत्मा, तो इस तथ्य को भी याद रखिए।
हाल ही में जनवरी 2024 में भारत और किस देश के बीच डेजर्ट साइक्लोन 2024 सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो कौन से देश के साथ है? भारत और किस देश के साथ? संयुक्त अरब अमीरात के साथ। कौन सा सैन्य अभ्यास है? डेजर्ट साइक्लोन 2024। ये कहां पे? महाजन रेंज राजस्थान में आयोजित किया गया है 2 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक। उद्देश्य जो इसका है, रक्षा क्षेत्र के द्विपक्षीय सहयोग के संभावित क्षेत्रों में रक्षा उपकरणों का उत्पादन करना, विकास करना, सशस्त्र बलों का संयुक्त अभ्यास, विशेष रूप से नौसेना अभ्यास, रणनीति और सिद्धांतों पर जानकारी साझा करना इत्यादि इसका प्रमुख उद्देश्य है। संयुक्त अरब अमीरात के बारे में देख लेते हैं। ये पश्चिमी एशिया में स्थित है। राजधानी इसकी अबू धाबी है। आधिकारिक भाषा अरबी है। राष्ट्रपति अभी कौन है? तो मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान है और प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम है। तो इन तथ्यों को भी याद रखिए। हाल ही में पूरे विश्व में विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? कौन सा विश्व, पूरे विश्व में विश्व युद्ध अनाथ दिवस, तो ये 6 जनवरी को मनाया जाता है। किस दिन मनाया जाता है? 6 जनवरी को। 6 जनवरी को ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है विश्व युद्ध अनाथ दिवस। सबसे पहले एक फ्रांसीसी संगठन S O S N fans and Detres द्वारा मनाया जाता है, तो इस, इस तत्व को भी याद रखिए। हाल ही में किस कंपनी को भारत का पहला I S C C plus certificate मिला है? कौन सी कंपनी है जिसे भारत का पहला I S C C plus certificate मिला है? तो ये कौन सी कंपनी है? ये रिलायंस इंडस्ट्रीज है जिसे I S C C plus certificate मिला है। रिलायंस इंडस्ट्रीज को भारत का पहला I S C C plus प्रमाणन हासिल करने वाली पहली कंपनी बन गई है। रिलायंस इंडस्ट्रीज आईसीसी प्लस प्रमाणन हासिल करने वाली भारत की पहली कंपनी है जो स्थिरता के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करती है। हाल ही में किसको नृत्य कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे ऑप्शन में देखें जयंती नटराजन, वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी, किशोर कुमार, श्यामली महाजन। तो किसे चुना गया है? वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी को नृत्य कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। शास्त्रीय नृत्यांगना और कोरियोग्राफर रही हैं वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी को हाल में ही शुरू हुए संगीत अकादमी के सत्रहवें नृत्य समारोह में नृत्य कला निधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी भारतनाट्यम, कथकली, उड़ीसा, ओडिसी, मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी की नृत्यांगना रही हैं। और इसको प्रदान कौन करता है इस पुरस्कार को? तो मद्रास संगीत अकेडमी द्वारा इसे प्रदान किया जाता है। इस तरह से आज का हमारा सेशन यहीं खत्म होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरे जनवरी महीने के करंट अफेयर को इसमें शामिल किया गया है जो आपकी सभी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, धन्यवाद, thank you.